Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम देखेंगे स्पेशल chicken biryani कैसा बनाते हैं। ये मेरी ननद बनाई थी, बहुत ही मज़े की बनी थी, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी ये ज़रूर ट्राई करके देखिए इस स्पेशल chicken biryani को। वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो पसंद आएगी तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पे मैं हमें दो किलो चिकन का biryani बना रहे हैं, इसलिए दो किलो चिकन ले लेते हैं। चिकन को अच्छा सा क्लीन करके ले लीजिए। चिकन के पीसेस बड़े रहना है, कभी भी biryani बनाने के टाइम चिकन के पीसेस बड़े ही लेना है। थोड़ी सी हल्दी ऐड कर लेंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। फर्स्ट हम ये चिकन को मैरिनेशन करना है। मैरिनेशन के लिए ही ये नमक है, हम अलग से दोबारा से फिर डालेंगे नमक। ये चिकन के लिए ही नमक है। और लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर लेंगे। तीखे के हिसाब से लाल मिर्ची भी आप देख के एडजस्ट कर सकते हैं। अब ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आप कभी भी biryani बनाने के टाइम अदरक लहसुन पेस्ट को फ्रेश लेना है। जब biryani बनाते हैं तभी आप ग्राइंड कर लीजिए अदरक लहसुन पेस्ट को, इससे अच्छा सा फ्लेवर आता है। दही ऐड कर देंगे। दही, दही भी फ्रेश ले लीजिए, खट्टा होगा तो स्मेल आ जाएगा। अभी अच्छा सा मिक्स कर देंगे। इसमें नींबू का जूस भी ऐड करना था तो हम भूल गए थे, फिर दोबारा से ऐड करे थे। आपको बोल रही हूँ फर्स्ट ही आप लेमन जूस को, नींबू का जूस को ऐड कर लीजिए। अभी अच्छा सा मिक्स कर देते हैं। अभी नींबू का जूस ऐड कर देंगे, भूल गए थे हम फर्स्ट। अभी ऐड करने के बाद दोबारा से मिक्स करके अच्छा सा ढक के ये चिकन को तीन से चार घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रखना है। आप ये फ्रिज में रख दीजिए क्योंकि मौसम थोड़ा गर्मी का है, ठंडी का मौसम होगा तो बाहर भी रख सकते हैं। और आप अच्छा बनाना चाहे तो चिकन को रात को ही मैरिनेशन करके फ्रिज में रखेंगे तो और टेस्टी रहेगा चिकन। अब मसाला बनाने के लिए अदरक लहसुन और धनिया पत्ते को ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पे चाहे तो आप हरी मिर्ची का भी यूज़ कर सकते हैं, हमें तो नहीं डाले थे। अब एक मिक्सर जार लेके ये धनिया पत्ता अदरक लहसुन को ग्राइंड कर लेंगे, थोड़ा सा नमक डाल के अच्छा सा ग्राइंड करना है, इससे फ्लेवर अच्छा सा रहेगा। हम फ्रेश फ्रेश डालेंगे तो। अब एक ग्राइंड कर देते हैं। देखो ये पेस्ट बनके तैयार हो गया है, साइड में रख लेंगे। अब एक बड़ा पैन ले लेंगे। biryani की क्वांटिटी ज़्यादा बना रहे हैं इसलिए बड़ा पैन ले रहे हैं। अब एक गैस को ऑन करके इसमें ऑयल और घी ऐड कर लेंगे। ऑयल और घी की क्वांटिटी एडजस्ट करना है। अब ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा डालेंगे तो घी थोड़ा कम ही डाल लीजिए। आप चाहे तो ऑयल और घी दो भी इक्वल क्वांटिटी में ले सकते हैं। ये ऑयल गर्म होने के बाद ऑयल घी इसमें खड़े मसाले ऐड कर लेंगे। तेज पत्ता, इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, लौंग ऐड करना है। वो फ्राई होने के बाद कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे। थोड़ी सी प्याज बचा के रख लीजिए नेक्स्ट डालने के लिए। अभी प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक चलाते हुए फ्राई करना है। थोड़ा सा नमक डालेंगे तो प्याज जल्दी ही गोल्डन ब्राउन कलर में आ जाएगी। देखो प्याज अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर में आ गई है। हम पीस के रखे हुए अदरक, लहसुन और धनिया पत्ते का ये पेस्ट को ऐड कर लेंगे। अभी अच्छा सा भून लेंगे कच्ची स्मेल जाने तक। गैस के फ्लेम को एडजस्ट करते रहिए, नहीं तो जल जाएगा मसाला नीचे से। अभी देखो अच्छा सा ये अदरक, लहसुन, धनिया पत्ते का पेस्ट भी अच्छा सा फ्राई हो गया है। इसके बाद हम थोड़ी सी कटी हुई मेथी का पत्ता ऐड कर लेंगे, इससे फ्लेवर अच्छा सा रहेगा। बहुत ही ज़्यादा नहीं डाल लीजिए, नहीं तो कड़वी हो जाएगी biryani. अभी अच्छा सा भून लेंगे। भूनने के बाद हम चिकन ऐड कर लेंगे। चिकन के पीसेस एक एक करके डाल लीजिए, पूरा चिकन एक ही बार नहीं डालना है क्योंकि हम मैरिनेट करा हुआ वो दही को नहीं ऐड करेंगे, इसमें नेक्स्ट ऐड कर लेंगे, इसलिए सिर्फ चिकन के पीसेस एक एक करके ही इसी तरह डाल लीजिए। डालने के बाद अब ये चिकन को तीन से चार मिनट के लिए ये ऑयल में अच्छा सा भुनना है चलाते हुए, ये चिकन कलर चेंज होने तक। चिकन कितना अच्छा भुनेंगे तो उतना टेस्टी बनेगा। अभी कलर चेंज होने तक चिकन को भुनना है। देखो आप देख सकते हैं हल्का सा चिकन का कलर चेंज होने लगा है। अब इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च की क्वांटिटी देख के डाल लीजिए क्योंकि लाल मिर्ची पाउडर भी डाल रहे हैं, आप तीखे के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। हरी मिर्ची की तीखा ज़्यादा होंगी तो हरी मिर्ची कम करके डाल लीजिए, हरी मिर्ची तीखी नहीं है तो थोड़े ज़्यादा ही हरी मिर्ची ऐड कर लीजिए। थोड़ा सा नमक ऐड कर देते हैं क्योंकि थोड़ा नमक कम लग रहा था, हम मैरिनेट करने के टाइम चिकन में ही डाले थे, दोबारा से कम लग रहा है इसलिए अब डाल रहे हैं। आप देख के एडजस्ट कर ले के डाल लीजिए अपने हिसाब से नमक को। अब धनिया पाउडर ऐड करना है। सूखे मसाले या खड़े मसाले डालने के टाइम कभी भी गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे कर दीजिए, नहीं तो ये मसाले जल्दी ही जल जाएंगे। अभी लाल मिर्ची पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर भी देख के डाल लीजिए क्योंकि मैरिनेशन के टाइम ही हम लाल मिर्ची पाउडर भी डाले थे, तो अपने हिसाब से ये तीखे को एडजस्ट कर लीजिए। अभी लाल मिर्ची पाउडर भी ऐड करने के बाद अच्छा सा मिक्स करते हुए चलाते हुए और दो तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ये चिकन को सारे मसालों में। ये biryani को आप सिर्फ लेग पीसेस डाल के भी बना सकते हैं। लेग पीसेस बहुत ही मज़े के रहते हैं ये biryani में। अब ऐड कर देंगे टमाटर। टमाटर अच्छा सा लाल टमाटर रहना है, पके हुए टमाटर, कच्चे टमाटर बिल्कुल नहीं डाल लीजिए, टेस्ट सही से नहीं आएगा, इसलिए टमाटर अच्छा सा पके हुए रहना है। अभी अच्छा सा मिक्स कर देंगे। ये सारे टमाटर अच्छा सा पक के नरम होने तक हम चलाते हुए पकाएंगे। और हम बचा के रखे हुए ये कटी हुई प्याज को भी ऐड कर लेंगे। फर्स्ट हम थोड़ा बचा के रखे थे प्याज, वो प्याज को ऐड करना है। शाही ज़ीरा, थोड़ा सा शाही ज़ीरा, आपके पास शाही ज़ीरा नहीं होगा तो नॉर्मल जीरा भी आप डाल सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ये सारे मसाले डालने के बाद थोड़ा सा नमक और कम लग रहा था, इसलिए मेरी ननद ऐड करी थी। और ये दही हम चिकन मैरिनेशन करने के बाद बचा के रखी हुई दही है, ये दही को ऐड कर लेंगे। अभी देखो अच्छा सा कलर भी आने लगा है ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करने के बाद। और एक कप दही ऐड करना है, अच्छा सा मिक्स करना है दही ऐड करने के बाद। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। अब ये टमाटर अच्छा सा पक चुका है, मसाला बनके तैयार हो गया है ऑलमोस्ट। अब थोड़ा सा नींबू का जूस और पुदीना और धनिया पत्ता ऐड कर लेना है। पुदीना धनिया पत्ता भी अब फ्रेश ही लेना है। biryani बनाने के टाइम फ्रेश फ्रेश चीज़ लेंगे तो अच्छे से फ्लेवर्स रहेंगे biryani में। अभी धनिया पत्ता और पुदीना ऐड करने के बाद दोबारा से मिक्स कर देंगे। ये सारा ऑयल अलग हो जाना है। आप देख सकते हैं मसाले से सारा ऑयल अलग हो चुका है। तब तक हम ये मसाले को भूनना है ऑयल मसाले से अलग होने तक। गैस के फ्लेम को ज़्यादा रखे थे इसलिए थोड़ा सा नीचे से जल गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ऐड करना है इसमें गरम मसाला, ये आची गरम मसाला है। आप चाहे तो घर में बना हुआ गरम मसाले को भी ऐड कर सकते हैं। अभी अच्छे से मिक्स करने के बाद साइड में रख देंगे। मसाला तो बनके तैयार हो गया है। अब चावल बनाने के लिए और एक पैन में पानी ऐड करके खड़े मसाले, तेज पत्ता, शाहजीरा, इलायची, दालचीनी सब ऐड करना है। अब ये पानी को अच्छे सा गर्म होने देना है। ये पानी गर्म होने के बाद हम इसमें दूध ऐड करना है। थोड़ा सा दूध, बहुत ही ज़्यादा नहीं, बस एक आधा कप जितना दूध ऐड कर लीजिए। ये मेरी नाडन बनाई थी तो biryani वो इसी इसी तरीके से बनाती है। अब ये भिगो के रखे हुए चावल ऐड कर लेंगे। ये नॉर्मल चावल ही है, आप चाहे तो बासमती राइस से भी बना सकते हैं। चावल को अच्छा सा धो के एक घंटे के लिए भिगो के रख लीजिए। आप प्रोसेस स्टार्ट करते हैं तभी टाइम आप चावल को धो के भिगो के रख लीजिए, तब तक चावल अच्छे से भीग जाएंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे पानी में।
पुदीना और नमक स्वाद अनुसार। ये राइस के लिए नमक है, हम वो चिकन के लिए अलग से डाले थे, ये सिर्फ राइस के लिए ही नमक है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ये चावल को अच्छे से पकाएंगे। सेवेंटी टू एटी परसेंट तक चावल को पकाना है। थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेंगे। अभी ये सेवेंटी परसेंट टू एटी परसेंट पक गए हैं चावल। ये सारा जो पीस है निथार देंगे। अब ये मसाले को एक बार मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद फिर दोबारा से थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, चाहे तो पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद मिक्स कर देंगे। मिक्स करके चूल्हे पे रख दीजिए। चूल्हे पे रख के थोड़ा सा गर्म कर देंगे क्योंकि ठंडा हो गया है ये। नेक्स्ट हम ये चावल को ऐड कर लेंगे। पके हुए सेवेंटी टू एटी परसेंट पके हुए चावल को ऐड करना है सारे। इसी तरह चावल को सब स्प्रेड कर देंगे। अच्छे से स्प्रेड करने के बाद अब ऊपर से थोड़ी सी घी ऐड करना है। आप पहले ही घी ज़्यादा डालेंगे तो ऊपर से डालने की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम कम ही डाले थे इसलिए ऊपर से डालेंगे। थोड़ा सा दूध भी ऐड करेंगे ऊपर से। ये मेरी ननद का स्टाइल है, आप भी ये ज़रूर ट्राई करके देखिए स्टाइल को। तो फ्लेम पे रख के ढक के ये दम कर देंगे biryani को। दम करने के बाद दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दे के biryani को सर्व कर लीजिए दही की चटनी या biryani की ग्रेवी के साथ। वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.